आज हम देखेंगे कि Motorola C का password भूल जाने पर हम उसको कैसे reset कर सकते हैं यह देखें मेरे पास एक phone है Motorola C and इसका password जो है मैं भूल गया हूँ ठीक है जी तो इस phone को password को मैं reset कर रहा हूँ उसके लिए friends सबसे पहले तो आप phone का जो power की press करने के बाद यह है power की इसको press करने पर आप इसको first of all तो phone को power off कर दीजिए प्रेस किया मैंने power off select किया and okay phone मेरा power off हो रहा है एक बार जब मेरा phone power off हो जाएगा shutdown हो जाएगा उसके बाद हमारी जो activity वो start होती है अब देखिए phone को reset करने के लिए यह मेरे पास volume की है volume plus volume minus यह volume up volume down और यह मेरा power की है तो मैं power की और volume अपको press करूँगा पहले power की और volume plus को मैंने प्रेस किया प्रेस करने पर मेरे पास देखिए यह optional आ जाएगी recovery fast boot और normal तो volume plus की से ही मैं इस options को change कर सकता हूँ तो मुझे जाना है recovery mode पे recovery mode पे मेरा arrow आने के बाद मैं volume minus को press करूँगा volume down को यह मैंने press किया प्रेस करने के बाद हमारे पास यह आ जाएगा देखिए no command अब basically जब यह message आएगा no command तो अब हम यहां से हमें क्या करना है sorry यह जब no command आएगी options तो इसके बाद हमें क्या करना है हमें यह power button और volume आप इनको press करना है एक साथ देखिए यह power और यह volume आप इसको मैं press करूँगा अब मेरे पास यह जो options आई है reboot system now और उसके नीचे reboot to bootloader apply update from adb apply update from sd card उसके नीचे है wipe data factory reset तो हमें factory reset को select करना है select कैसे करेंगे हम यह volume up और volume down से हम इसको select कर सकते हैं उपने की जा सकते हम जाएंगे wipe data and factory reset पे और इसको select करेंगे अब और इसको press करेंगे प्रेस करने के लिए हम जो है volume sorry यह power button का use करेंगे यहां पर आने के बाद आप हम करेंगे पावर बटन का use इसको मैंने प्रेस कर दिया अब फिर से हमें set करना है volume down से delete all user data और इसको पावर बटन को press कर देना है अब देखिए आरा है wiping data formatting phone यह आएगा reboot system now तो हमें system को reboot ज़रूर करना है power key press करके power key press किया और आप मेरा phone restart हो जाएगा और एक तुम fresh mode पे start हो जाएगा so friend अगले वीडियो में मैं एक जो निया बिल्कुल famous phone चल रहा है उसको हम कैसे reset करें वह वीडियो डालने वाला हूँ आप इस चैनल को subscribe कर लेजिए ताकि उस चैनल जब भी मैं वह वीडियो डालूँ आपको उसका notification आ जाए right thank you for watching this video